हाय गाइस, सबका स्वागत है The Nutri Girl channel पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज मैं करने वाली हूँ display and 4K video test हमारे OnePlus के 11R का। ये है हमारा चालीस हजार रुपए के बजट का डिवाइस और काफी पॉपुलर डिवाइस है। इस डिवाइस की आज हम करेंगे डिस्प्ले की कंप्लीट टेस्टिंग। तो फटाफट से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, इसका जो डिस्प्ले है ना वो मुझे काफी अच्छा लगता है क्योंकि ये है हमारा डुअल कर्व डिजाइन के अंदर, जिसमें एक्चुअल में क्या है कि ना डिवाइस सामने अगर ऐसे पड़ा भी होना तो उसमें भी बहुत ही प्रीमियम लगता है। साथ ही इसके अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, उससे भी एक प्रीमियम सा इफेक्ट नजर आता है डिवाइस के अंदर। अब यहाँ पे ये जो हमारा डिवाइस है इसके अंदर आपको 6.74 इंच का मिल जाता है डुअल कर्व डिस्प्ले, जिसमें आपको एमोलेड पैनल मिलता है, HDR10+ का सपोर्ट मिलता है, साथ ही फुल HD plus resolution मिल जाती है। यहाँ पे डिवाइस के अंदर आप देख सकते हैं कि बीजल्स आपको कम देखने को मिलते हैं, व्यूइंग एंगल्स आपको काफी अच्छे मिल जाते हैं, साथ ही छोटा सा पंच होल डिजाइन है हमारे सेल्फी कैमरा का, तो डिस्प्ले ओवरऑल हमारा काफी प्यारा नजर आ रहा है। इसके साथ ही अब टेस्ट कर लेते हैं कि डिवाइस की हमारी ब्राइटनेस कैसी है। यहाँ पे डिवाइस के अंदर वैसे तो आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, लेकिन ब्राइटनेस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी जो रीडिंग आई है वो 646 आई। वैसे देखा जाए तो ये हमारा एक नॉर्मल एमोलेड डिस्प्ले है, ऐसा नहीं कि आपको फ्लैगशिप कैटेगरी का डिस्प्ले यहाँ पे मिल रहा है, लेकिन आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। जैसे कि सनलाइट पे मैंने डिवाइस को यूज किया, उसके बाद मैंने इंडोर के अंदर भी मूवीज वीडियोस देखी, तो सब कुछ यहाँ पे बढ़िया आपको नजर आएगा, ठीक ब्राइटनेस आपको मिल जाती है बजट के हिसाब से। लेकिन वही मैं आपको बता रही हूँ, टेस्टिंग से पता चलता है कि कौन सा डिस्प्ले आपको मिल रहा है। ये हमारा नॉर्मल एमोलेड डिस्प्ले है, फ्लैगशिप वाला नहीं। आपको यहाँ पे L1 wide one का सपोर्ट मिल जाता है, साथ ही नेटफ्लिक्स के अंदर आप यहाँ पे HDR content को भी स्ट्रीम कर सकते हैं। और साथ ही अगर मैं 4K content की बात करूं तो 4K और HDR content दोनों ही आप YouTube पे भी स्ट्रीम कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि 4K video हमारे डिवाइस के अंदर कैसी चलेगी। मतलब देखा जाए ना तो एक्चुअल में आपका जो Processor मिल रहा है उसकी ऑप्टिमाइजेशन से पता चलता है कि आपको यहाँ पे कितना अच्छा प्लेबैक मिल रहा है। तो यहाँ पे मैं 4K file आप देख सकते हैं, एक हैवी 4K file है ये हमारी, लगभग आठ साढ़े आठ जीबी की, जिसको कि हम यहाँ पे प्ले करेंगे। इससे हमें पता चलेगा ऑप्टिमाइजेशन हमारे डिवाइस की कितनी अच्छी है। तो यहाँ पे मैंने प्ले कर दी है फाइल, क्योंकि आप देख सकते हैं कि हमारी आराम से प्ले हो रही है, यहाँ पे हमें कोई दिक्कत नहीं आ रही। और अब मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड करके देखती हूँ। फास्ट फॉरवर्ड करने में भी डिवाइस के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आई, एकदम स्मूथली प्ले कर पा रहा है, कोई इशू हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा। तो ऑप्टिमाइजेशन की भी मैं अगर बात करूँ तो आपको डिवाइस के अंदर यहाँ पे काफी सही वाली देखने को मिल जाती है।
अब यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्प्ले के अंदर सबसे पहले तो आपको डार्क मोड मिल जाता है, जो कि मुझे पर्सनली यूज करने में ना बहुत ही बढ़िया लगता है। इसके साथ आपको डिवाइस के अंदर स्क्रीन कलर मोड मिल जाता है, जिसके अंदर मेरा यहाँ पे विविड पे बाय डिफॉल्ट सेट है। अगर नेचुरल आप करेंगे तो आपको थोड़ा सा जो डिस्प्ले है वो येलो के साइड टिंट पे चला जाएगा। इसके अलावा आपको एक आई कंफर्ट मोड मिलता है, जिनको मतलब ज्यादा रीडिंग करनी होती है डिवाइस के अंदर और उनकी आंखों में दर्द ना हो, सर में दर्द ना हो, तो वो आप ये ऑन कर सकते हैं। काफी यूजफुल फीचर होता है ये हमारा, आजकल कई सारे फोन्स के अंदर आपको ये मिल जाता है। इसके अलावा आपको नीचे की साइड देख सकते हैं कि वीडियो कलर एनहांसर मिल जाता है और साथ ही आप ब्राइट HDR video mode भी ऑन कर सकते हैं, जिसके अंदर जब आप वीडियोस देख रहे हो तो कलर्स को ये थोड़ा सा और बूस्ट कर देते हैं, तो आपको जो वीडियो नजर आएगा वो आपको काफी ब्राइट कलर्स वाला नजर आएगा यहाँ पे। इसके साथ आप देख सकते हैं कि डिवाइस के अंदर आपको यहाँ पे स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है और हाई एंड लो की दो की ऑप्शन मिलती है, जिसके अंदर 120 हर्ट्ज के हाई पे आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं डिवाइस को। और आप देख सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पे कार रेसिंग वाली गेम्स खेल रही हूँ तो उनके अंदर मुझे काफी स्मूथ लग रहा है डिस्प्ले, मतलब ग्राफिक्स को बहुत ही स्मूथ तरीके से यहाँ पे प्ले कर पा रहा है, जिससे कि आप एक्चुअल में डिवाइस को एंजॉय कर पाएंगे। सो गाइस ये था हमारा डिवाइस, हमारा OnePlus का 11R, और देखा जाए तो ये हमारे Display Test के अंदर पास हो गया है और आपको काफी बढ़िया सा डिस्प्ले मिल जाता है इस फोन के अंदर बजट के हिसाब से। सो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वैसे अगर आपको ऐसे ही वीडियोस अच्छे लगते हैं, अपने फेवरेट फोन्स के आपको ऐसे टेस्ट देखने हैं, तो फटाफट से चैनल को करें सब्सक्राइब। और अगर आपको इस फोन के बाकी की टेस्टिंग देखनी हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे।